मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? आई होप कि आप अच्छे हैं, अपने घर पे हैं, सुरक्षित हैं। तो दोस्तों, अभी सुबह का बज रहा है दो दस <clears throat> और मैं वीडियो को करने जा रही हूँ स्टार्ट, क्योंकि सुबह का पाँच बजे उठ के मेरा सारा जितना भी काम था, घर झाड़ू पोछा बर्तन वगैरह मैंने सारा कर लिया कंप्लीट। तो अभी बहुत कुछ काम बाकी है फिर भी, क्योंकि गुड़िया भी आ जाएगी, क्योंकि उसका ना चल रहा है एग्ज़ाम, तो इस वजह से उसका सुबह सात बजे से उसका ग्यारह बजे छुट्टी हो जाता है, तो उसका पापा आने जाएगा, आज मैं नहीं जाऊंगी। तो चलिए मैं फटाफट बाकी का काम करती हूँ और बने रहिए मेरे साथ।
तो ना मैं यहाँ पे आ गई हूँ, धुली हुआ कपड़ा सब जो यानी इसके पापा का ना शेरवानी, धोती, कुर्ता, पायजामा ये सब सब मैं रखने आ गई हूँ अलमीरा में, क्योंकि सासू माँ ने सब पछाड़ के रख रही है और मैं आके गोदरेज पे रख दे रही हूँ, क्योंकि ये पूजा का सामान है तो धो धा के अच्छे से रख देना चाहिए, मैं ऐसा ही करती हूँ। और जैसे कि बच्चे स्कूल जब चला जाता है ना तो शांति से, बहुत ही शांति से घर में काम किया जाता है, तब क्या बहुत काम आप कर सकते हैं। तो अभी ना आज मैं सोची हूँ कि सारी जितना भी अलमीरा हो सबको अच्छे से साफ़ करूँगी, क्योंकि बहुत दिनों से मैंने साफ़ नहीं किया, साफ़ सफाई नहीं किया है। और यहाँ पे दरवाज़ा सब भी बहुत यानी रोज़ कुछ भी खाता है ना तो वॉल पे लगा देता है, दरवाज़ा पे लगा देता है। और आप देख सकते हैं ना दरवाजे में कुछ <coughs> वाइट वाइट लगा है तो वो रूत का ही काम है। ब्रश भी करता है ना तो आईना देख देख के, तो वो क्या करता है ना ब्रश ब्रश करते करते ना आईना में थू फेंक देता है। तो कभी कभी भूल से मैं पोंछ भी नहीं सकती हूँ, साफ़ नहीं कर सकती हूँ, लेकिन अभी जैसे कि मेरे पास टाइम है तो मैं कर रही हूँ ये सब। और देखिए ना मेरा ये गोदरेज सफा करते करते ना मेरा आँख में धूली घुस गया था और मैं ना मास्क लगाने भूल गई थी, क्योंकि मास्क बहुत ज़रूरी होता है साफ़ सफाई के लिए। उसके बाद ना बच्चों का कपड़ा मैंने सुबह ही धो दिया था। देखिए ये साढ़े छः बजे का धुला हुआ कपड़ा है जो सूख गया है। तो आप सोचिए ना कितना कड़ा धूप निकला है हमारे यहाँ पे। तो यहाँ पे हैंकी, टी शर्ट और, और पेंट रूत का है, यहाँ पे मेरा भी कपड़ा है, सब सूख गया है जो मैं अभी अलमीरा में रख रही हूँ। और अभी ना गुड़िया आ चुकी है, गुड़िया आने के बाद मैं उसको उत्तपम बना के दी हूँ, क्योंकि वो सुबह ना कुछ भी नहीं खाई थी, आ, कुछ भी नहीं, सिर्फ दो बादाम खा के चली गई थी, क्योंकि ना उसको कुछ अच्छा नहीं लग रहा था। आ, ऐसा ना होता है कभी-कभी अंदर का जो बुखार, अंदर का जो सर्दी होता है वो मेरा गुड़िया का हुआ, तो उसको इतना ज़्यादा खाना पीना का मन नहीं करता है। कोई मसालादार खाना हो तभी वो अच्छा पाता है, चटपटा खाना। तो मैं वो उसको आज बना दी हूँ थोड़ा सा चटपटा खाना। तो उत्तपम भी मैंने थोड़ा सा चटपटा जैसे बना दिया है, थोड़े मसालेदार उत्तपम बना दिया है मैंने इसको।
तो यहाँ पे ना सारा काम काज मेरा हो चुका है और आ, मैं अभी तक किचन में नहीं गई हूँ क्योंकि मैं रुत को देख दे, दे के आने के बाद मैं ये सब काम ही कर लेती हूँ पहले कपड़ा पछाड़ने का काम क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है नहीं तो ना घर बिखरा हुआ लगता है घर इधर उधर मतलब आ, कुछ भी मतलब सही नहीं लगता है। आपका घर साफ़ सुथरा हो जगह का सामान जगह में है तो आपको ना बहुत ही अच्छा लगता है। आ, मन को फ्रेशनेस आता है मन को शांति मिलती है। तो ना मुझसे गुड़िया कुछ कुछ बोल रही थी जब मम्मा मम्मा आप रोज़ रोज़ एक ही वीडियो डालोगे तो ऑडियंस यानी आप लोग बोर हो जाएँगे। तो मैं मैं उसको बोल रही हूँ कि ये ऐसा बात नहीं है क्योंकि मैं क्या डालूँगी और आ, मैं जो करती हूँ मैं वही तो डालूँगी ना रोज़ रोज़ वीडियो। तो मुझसे बहुत बहस कर रही थी उसका आदत भी है बहुत बहस करना। और दोस्तों आज ना हमारे यहाँ पे बहुत ज़्यादा आज चार पाँच दिनों से इतना ज़्यादा धूप निकल रहा है मतलब पूछिए मत। सुबह सुबह साढ़े पाँच बजे से ही धूप आना स्टार्ट हो जाता है कितना कड़ा धूप निकला है आप देख सकते हैं ना। तो यहाँ पे मैं आ गई हूँ किचन में और किचन में आके ही मैंने दाल को घोटना शुरू कर दिया है क्योंकि मेरा यहाँ पे दाल भात सोयाबीन की सब्ज़ी निरामिष सब्ज़ी हो गया है। अभी मैं बनाऊँगी सिर्फ करेला बनाऊँगी और चटनी बनाऊँगी धनिया पत्ता और पुदीना पत्ता का चटनी। और मैं रूत को छोड़ छोड़ के आने का वक्त में मैंने यहाँ पे कुछ थोड़ा बहुत सब्ज़ी लेके आया था, भात करेला लेके आया था प्याज लेके आया था और टमाटर उसी को धो के अच्छे से सुखा के फिर फ्रिज में डालूँगी। क्योंकि आप ना देख सकते हैं कितना धूप निकला है और जैसे कि किचन का खिड़की में तो मैं कुछ डाल नहीं सकती, ना कपड़ा डाल सकती हूँ, ना कुछ डाल सकती हूँ, उसको तो खुला ही छोड़ना पड़ेगा। और मैं यहाँ पे करेला काट रही हूँ, यहाँ पे मैंने आज इसके पापा का करेला खाने का बहुत मन कर रहा था और करेला इतना ताज़ा ताज़ा था ना, देख के हमको भी बहुत मतलब खाने का मन किया। तो मैं यहाँ वहाँ से लेके आई हूँ तो उसी को काटी और मैं ना चक्कू से काट नहीं सकती ठीक से, मेरा हाथ काट जाता है। तो मैं अच्छे से ये इसको दाव बोलते हैं जिससे मैं काट रही हूँ, तो मैं उससे ही काट लेती हूँ। तो यहाँ पे जितना भी कचरा वगैरह मैं फेंक दे रही हूँ। और जो मैंने यहाँ पे अचार बनाया था, आंवला का अचार, उसी में मैं फिर से तेल डाल रही हूँ। तेल को गर्म करके ठंडा करके डाल रही हूँ। और साथ में इसमें मैं डाली हूँ सरसों, पिसा हुआ सरसों थोड़ा सा डाल दी हूँ। तो यहाँ पे मेरा करेला जो है कट करना हो चुका है, उसको अच्छे से धो धो ली हूँ। और मैं करेला का भुजिया बनाऊँगी क्योंकि ये घर पे ना सब लोगों को पसंद है, बहुत अच्छा लगता है करेला का भुजिया। और साथ में ऑनियन दे के बनाऊँगी। और यह इसका पापा ने धनिया पत्ता ला के दिया। देखिए ना, एक इतना छोटा धनिया पत्ता, एक धनिया पत्ता का दाम पाँच रुपये करके, दस रुपया करके एक धनिया का पत्ता। तो सोचिए कितना महँगा हो गया है सब्जी, साग सब्जी। तो यहाँ पे देखिए मेरा अचार में तेल मैंने पूरा डुबो डुबो के डाल दिया है।
तो एक तो अचार मैं डालूँगी, फ्रिज पे रख दूँगी और एक रखूँगी बाहर खाने के लिए। और यहाँ पे देखिए करेला भुजिया मेरा हो जा रहा है, इसका पापा भी आ जाएगा तो मेरा खाना कंप्लीट। ये इसका पापा का लंच है, हमने अभी तक लंच नहीं नहीं किया है कोई भी।
तो मैं अभी जा रही हूँ रूथ को लाने के लिए क्योंकि टाइम हो चुका है, साढ़े बारह बज चुका है, उसका एक बजे छुट्टी हो जाएगा। तो मैं यहाँ से पैदल जाऊँगी और आज का धूप बहुत ही कड़ा धूप निकला चलिए मैं आपको दिखाती हूँ।
तो ये देखिए हमारे असम का धूप। तो दोस्तों फिर मिलते हैं कल अगला ब्लॉग पर, तब तक।